हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं हेल्दी सी सब्ज़ी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तरोई और kale chane की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है सब्ज़ी, आप ज़रूर ट्राई करना। और इसमें ना बीच में हम कुछ ऐसी चीज़ ऐड करने वाले हैं ना जिससे हमारी सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ऐसी वाली जो तरोई होती है ना, इसको लेना आपको छीलना है, अच्छे साफ करके और ऐसे कट कर लेना है। तो ये सारी हम ऐसे कट कर लेते हैं। तो ये देखिए, सारी हम ऐसे कट कर लिए हैं। अब इसको हम रख देते हैं साइड में। इधर हम बनाने वाले हैं कुकर में। कुकर में बहुत ही झटपट से बन जाता है। तेल डालेंगे इधर, सरसों का तेल से हम बनाएँगे, बहुत ही अच्छी बनती सब्जी। तो सरसों का तेल थोड़ा सा आपको ज़्यादा डालना है क्योंकि इधर ना प्याज वगैरह अच्छे से भुनना चाहिए। तो जब तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे जीरा और अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। थोड़ा सा राई भी डाल देते हैं। जब ये थोड़ा भुन जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट, जिसको हम कूट लिए थे हल्का दरदरा सा, और इसको हम भुनेंगे थोड़ा। ये भुनने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो ये देखिए, एक प्याज ली थी जिनको मैं ऐसे बारीक कट कर ली हूँ, और प्याज भी डाल देते हैं। प्याज को भी डालने के बाद हम भूनेंगे। जब प्याज हमारा भुन जाएगा तो इधर हम डाल देंगे टमाटर, और टमाटर डालेंगे और साथ में ही हम सूखे मसाले भी ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, प्याज हमारा भुन गया है। अब इधर डाल देते हैं हम टमाटर, और कोई ज़्यादा मसाले आपको ऐड नहीं करना है, बस बेसिक मसाले जो है बेसिक वही सब आपको ऐड करना है। तो इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च और गरम मसाला भी इधर ही हम डाल देंगे। सब आपको साथ में डाल के और अच्छे से भुनना है। तो ये देखिए, और नमक भी डाल देते हैं। तो ये नमक भी डाल दिए। अब इसको भूनेंगे अच्छे से मसाला को। अगर आपको मसाला थोड़ा जल रहा हो तो हल्का सा पानी आप इधर डाल सकते हो, पर टमाटर डाले हो ना तो नहीं जलेगा क्योंकि उसका भी पानी छोड़ता है। तो इधर अच्छे से आपको भूनना है मसाला। जब मसाला अच्छे से भून जाएगा ना तो इधर मेन चीज़ मैं डालने वाली जिससे आपकी सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, एक स्पून डाल देंगे बेसन। हाँ जी, बेसन आपको डालना है, इससे आपकी सब्जी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और गाढ़ी गाढ़ी सी बनेगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप ज़रूर बेसन डाल के देखना। बेसन डालने के बाद ना आपको भुनना है इधर, क्योंकि कच्चा बेसन ही है, आप भुना बेसन भी ले सकते हो इधर। तो आपको ना ऐसे डाल के और भुनना है थोड़ा देर के लिए। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि हल्का सा बेसन नीचे चिपक रहा था, तो हल्का सा हम पानी डाल के उसको वापस भुनेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे गिलकी, सॉरी गिलकी नहीं, तरोई डाल देंगे जो हम कट किए हुए थे। थोड़ा सा पानी और डाल के भुनेंगे।
तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डाल देते हैं सारी तरोई अपनी कटी हुई। और इसमें हम डाल देंगे चने, kale chane जो गले हुए थे। तो सात आठ घंटे, चार पाँच घंटे के लिए आप गला दो चने तो अच्छे से गल जाते हैं। तो इसमें हम चने भी डाल देंगे अब। और इसको अच्छे से भूनेंगे मसालों के साथ में। लल्ली के पुल्ली पुल्ली के डुल्ली। तो ये देखिए मसाले में अच्छे से भुन जाएगा जब। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये तरोई थोड़ा कम पानी वो करता है, पानी मतलब ज़्यादा नहीं छोड़ती है। तो इसमें हम पानी भी डालेंगे। तो ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है और कुकर की सीटी लगा के ना आपको चार सीटी लगाएँगे हम इधर। चार सीटी लगा देते हैं। तो ये देखिए चार सीटी हो जाएगा जब। तो आप देख रहे हैं कितनी अच्छी सब्ज़ी हमारी पक गई है। अगर आपको पसंद नहीं हो पानी इसमें तो आप इस थोड़ा जला सकते हैं पानी, बट मैं थोड़ा सा रहने दूँगी। और इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया। सब्ज़ी रेडी हो गई है, हम निकाल लेते हैं। तो निकाल लेंगे हम प्लेट में। तो आप देख रहे हो कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी, हेल्दी भी है। तो आप इधर चावल के साथ, रोटी के साथ या पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। बेसन की वजह से ये सब्ज़ी कितनी ज़्यादा गाढ़ी दिख रही है, आप देख रहे हो। तो आप ज़रूर ट्राई करना और वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब चैनल को मेरे ज़रूर करना, लाइक करना, शेयर करना। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you so much. Okay friends, bye, take care.